आप सबको मेरा नमस्ते ये सेशन में हम लोग आपको IMS Act के बारे में बताने वाले IMS Act Tech हमारा भारत देश का कानून है जो माता को अपने खुद का जो स्टन का दूथ है वो प्रमोशन करने के लिए बहुत महत्वपुरुन कानून है बहुत सारी formula companies हैं जो अपना खुद का जो formula बेशने के लिए बहुत time कानून तोड़ता है तो वो कानून क्या है वो आपको जानना जरूरी है अगर आपको लगे कि कहीं पे भी वो कानून तूट रहा है तो आपको definitely BPNI का जो एक अप है वो भी हम लोग ने ये टूटॉर में बताया हुआ है वो आपके माधियम से आप कंप्लेंड कर सकते हैं तो वो definitely वो कंप्लेंड जाएगा और उसका जो कानून अगर टूट रहा है तो उसको definitely सजा मिलेगी तो आप देखी कि ये I miss act क्या है जैसे मैं आपको उदारन दे रहे हूँ एक तो है कि जो बिलबॉर्ड होते है जो टाइस के लिए कर दोटाइस नहीं हो सकती है ठीक है कहीं भी आप शॉप में जाएं कहीं भी दुकान में जाएं तो वहां पे भी एड़िटाइसमेंट नहीं होनी चाहिए ये कानून के खिलाफ है तो ऐसे बहुत सारी ऐसे चीज है आपको जाना जुरूरी है क्योंकि अगर हम लोग ये कंप्लेन नहीं करेंगे अगर कानून तूट रहा है तो जो मा को जो सपोर्ट मिलना चाहिए अपने खुद का दूद देने को वो सपोर्ट नहीं मिलेगा तो ये आप देखिए और समझेए कि हमारा IMS Act क्या है ठीक है दान्यवाद स्तनपान की रक्षा के लिए भारतिय कानून के बारे में बने इस पोकन टूटॉरियल में आपका स्वागत है इस टूटॉरियल में हम जानेंगे शिशु के लिए खादिपदार्थों के विकल्प या IMS IMS अधिनियम पहले समझते हैं क्या हैं शिशु के लिए खादिपदार्थों के विकल्प खादिपदार्थों के विकल्पों को IMS भी कहा जाता है IMS वो खादिपदार्थ हैं जिसे थोड़ा सा या पूरा मा के दूट की जगा दिया जाता है इसमें दो साल तक के शिशूओं को दिये जाने वाले बाजार में मिलने वाले खादिपदार्थ या दूद शामिल हैं इस टुटारियल में हम IMS को बाजार में मिलने वाले शिशू के खाने या शिशू के लिए खादिपदार्थ बोलेंगे लोग बाजार में मिलने वाले शिशु के खाने को क्यों इस्तिमाल करते हैं। ऐसे खाने को इस्तिमाल करने के पांच प्रमुख कारण हैं। पहला कारण मिठख है जो बाजार में मिलने वाले शिशु के खाने की तुलना स्तन के दूद से करते हैं। लोग ऐसा मानते हैं कि यह स्तन के दूद के समान अच्छे हैं और मा के दूद के बदले में इस्तेमाल हो सकते हैं। कुछ बेखबर लोग इन्हें स्तन के दूद से बहतर मानते हैं। यह एक आम मिठख है क्योंकि वे बजार में मिलने वाले शिशु के खाने से होने वाले नुकसान नहीं जानते ना ही देख सकते हैं। लोग इनके बुरे असर के बारे में ठीक से नहीं जानते। इसके अलावा बेचने वाली कम्पनियों ने इन सब को स्तन के दूद के बराबर दिखाया है। यहां तक कि कई डॉक्टर या स्वास्तकर्मी भी इनके बुरे असर को नहीं जानते। विस्तान पान ना कराने से होने वाले नुकसान भी नहीं जानते। इसलिए जादातर लोग बाजार में मिलने वाले शिशु के खाने को हानी कारक भी नहीं मानते। बाजार में मिलने वाले शिशु के खाने की सामाजिक स्विक्रती है। यह दूद की बोतल और प्लास्टिक के निपल पर भी लागू है कोई भी बाजार में मिलने वाला शिशु का खाना स्तन के दूद के समान नहीं है उन में स्तन के दूद में मौजूद तत्वों जैसे कुछ तत्वों हो सकते हैं आम तत्व जैसे प्रोटीन, कैलोरी या फैट पर इन में स्तन के दूद के बाकी बहुत सारे तत्व नहीं होते स्तन का दूद हर मा और उसके शिशु के लिए अलग होता है बाजार में मिलने वाले शिशु के खाने में यह गुण नहीं होता वो सभी माओं और शिशुओं के लिए एक समान होता है उन में स्तन पान के मनोविज्यानिक भावुक लाब भी नहीं होते वे कुपोशन या मोटापे के कारण भी बन सकते हैं वे infection और बिना infection वाली बिमारियों का कारण भी बन सकते हैं इन में दिल की बिमारियां भी शामिल हैं और ऐलर्जी भी इनका सबसे बुरा अशर है कि इनके कारण शिशुओं के लिए स्तन पान जरुरी नहीं लगता कम्पनियां लोगों को नहीं बताती कि स्तन्पान मुफ्ट और सबसे अच्छा है बाजार में मिलने वाले शिशु के खाने को लेने का दूसरा कारण है कि यह खिलाने और पिलाने में आसान लगते हैं स्तन्पान एक कौशल है स्तन्पान के सही तरीके को सीखने या उसे कराने की मदद में समय और महनत लगती है शुरुआत में स्तन्पान के तरीके सीखते हुए मुश्किले हो सकती है मा को घर पर स्तनपान कराने के लिए परिवार के सहायता की जरूरत होती है उसे घर के बाहर या काम करने वाली जगा पर स्तनपान कराने के लिए समाज के साथ की जरूरत होती है इन वजहों से बाजार में मिलने वाला शिशु का खाना खिलाने में आसान समझा जाता है अब शिशु के लिए बाजार के खाने के तीसरे कारण की बात करते हैं कम जानकारी वाले स्वास्त कर्मी शिशु को बाजार का खाना देना आसान समझते हैं वे नहीं जानते कि माओं को दूद पिलाने में मदद किस तरह करें इसलिए किसी भी तकलीफ के समय शिशु को बाजार का खाना देने की सलह देते हैं बाजार के खाने के इस्तमाल का चौथा कारण है इन्हें बनाने वालों के द्वारा भारी प्रचार वेग्यानिक बातों से और पुरसकार के प्रलोभन से शिशु के लिए बाजार का खाना खरीदने के लिए लोगों को मनाया जाता है इन्ही बातों से वे स्वास्त कर्मियों को मनाते हैं ताकि वे शिशु के माता-पिता से बाजार का खाना खरीदने को कहें शिशु के लिए बाजार का खाना इस्तिमाल करने का पांचवा कारण है नई माओं की भावनात्मक कमजोरी मुश्किलों के दौरान माओं की चिंता बढ़ जाती है चिंताएं बाड या कोविड नाइंटीन संकर जैसी आपदाओं के समय भी बढ़ती है माएं आत्मविश्वास खो देती है और सोचती है कि उनके शिशु के लिए स्तन का दूद काफी नहीं होगा फिर बाजार के खाने के इस्तिमाल पर दिये गए गलत सलापर भरोसा करने लगती है और बाजार के खाने का इस्तिमाल शुरू कर देती है अब शिशु के लिए बाजार के खाने को बढ़ावा देने के इतिहास पर बात करते हैं पहली बार बनने के बाद से ही इनके बनाने वालों ने प्रचार के द्वारा स्तनपान की जरूरत ना के बराबर कर दी इनकी कंपनियों के लक्ष होते हैं गर्बवती या स्तनपान कराती माएं और स्वास्थ कर्मी वे पोशन और स्तनपान कारेशालाओं के द्वारा शिशु के लिए बाजार के खाने को बढ़ावा देते हैं वे बाढ या भूकम जैसी आपदा के समय मुफ्त में शिशु के लिए बाजार के खाने बांटते हैं किराने की दुकानों और दवाई की दुकानों पर बाजार के खाने की बिक्री को बढ़ावा देते हैं बाकी की आम दुकानों पर भी इनी बाजार के खाने को प्रमुक्ता से दिखाते हैं वे लोगों को इन खानों को खरीदने और इस्तिमाल करने का प्रलोभन देते हैं कुछ स्वास्तकर्मियों ने महसूस किया कि यह सब शिशू के लिए कितना नुकसान दायक है बचपन जीवन का एक नाजुक समय है शिशू को गलत खाना खिलाना या गलत तरीके से खिलाना दोनों ही खतरनाक है तो बाजार में मिलने वाले शिशू के खाने की बिक्री के लिए कुछ खास कानूनी नियमों की जरूरत पड़ी इसी लिए International Code of Marketing of Breast Milk Substitutes बनाया गया इसे 1981 में World Health Assembly द्वारा अपनाया गया इसी वज़े से बहुत से देशों ने शिशू के लिए बाजार के खाने की बिक्री पर कानूनी नियम लगाया भारत ने Infant Milk Substitutes, Feeding Bottles and Infant Foods Regulation of Production, Supply and Distribution अधिनियम 1992 और संशोधन अधिनियम 2003 में जारी किया इसे IMS अधिनियम भी कहा जाता है इस अधिनियम को मानने वाले सभी देशों ने कई और कानून भी जारी किये बनाये गए सभी कानूनों में IMS अधिनियम काफी कड़ा कानून माना जाता है IMS अधिनियम के नियम बहुत ही आसान तरीके से BPNI द्वारा बताए गए है BPNI, Breastfeeding Promotion Network of India है अब IMS अधिनियम के दस उलंगनों पर बात करते हैं IMS अधिनियम का उलंगन माना जाता है यदि खास दो साल तक के शिशूओं के लिए बाजार के खाने की बिक्री को किसी भी तरह का बढ़ावा दिया जाए उस खाने का नाम माईने नहीं रखता यदि IMS अधिनियम के दाइरे में आने वाले खाने का विग्यापन किया जाता है इसमें शिशू को पिलाने वाले दूद के विकल दूद पिलाने की बोतले और शिशू का खाना शामिल है किसी रूप या किसी माध्यम में कोई भी विग्यापन IMS अधिनियम का उलंगन करता है इसमें टीवी, अखबार, आम पत्रिकाएं, वैज्यानिक पत्रिकाएं, रेडियो और SMS विग्यापन शामिल है इसमें समाजिक प्रचार साधन, होल्डिंग, बैनर और अन्य विग्यापन भी शामिल है यदि खाने या उसके नमूने किसी भी व्यक्ति को बांटे जाते हैं इसमें गर्बवती और स्तनपन कराती माएं भी शामिल है यदि खाने को इस्तिमाल करने या बेचने के लिए किसी भी तरह का प्रोचाहन दिया जाता है प्रोचाहन के रूप में मूल्य में छूट या मुफ्त उपहार वगेरा हो सकते हैं यदि IMS के प्रचार से संबंधित शिक्षर सामगरी बांटी जाती है यदि इन खानूं के नाम पत्र पर बिक्री बढ़ाने के लिए खास चित्र लगे हो ये चित्र माओं, शिशुओं, कार्टून या रेखा चित्र हो सकते हैं यदि कोई अस्पताल, नर्सिंग होम, दवाई की दुकान किसी भी तरह IMS को बढ़ावा देते हैं इसमें IMS कंपनियों के बोर्ड या पोस्टर दिखाना भी शामिल है IMS को बढ़ावा देने के लिए अगर स्वास्थ कर्मी या उनके परिवार को पैसे या उपहार दिये जाते हैं यदि कोई IMS कंपनी या उसका वितर्क सीधे या गलत तरह से अंशदान देता है कोई कारेशाला प्रयोजित करता है या इसके लिए धन देता है इसमें बैठकें समेलन और शैक्षिक पाठिकरम भी शामिल है इसमें वित्तिय सहयता भी शामिल है और अनुसंधान अनुदान या पढ़ाई के लिए सदस्य शुल्क भी स्वास्थ कर्मियों या उनके साथियों के लिए प्रोचसाहन राशी की अनुमती नहीं है यदि IMS की बिक्री की मात्रा के आधार पर मुनाफे का अंतर पक्का किया जाए तो IMS कंपनी या उसके उत्पाद वितर्क IMS अधिनियम का उलंगन करते हैं कृप्या इन उलंगनों का तुरंत रिपोर्ट करें रिपोर्ट करने के लिए आप BPNI स्तनपान सुरक्षा मुबाइल एप का इस्तेमाल कर सकते हैं इस एप को आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें उलंगन के रिपोर्ट करने के लिए केवल दो सरल चरन शामिल हैं जब आपको किसी उलंगन का पता चले तो एप खूले मेन्यू में इस टैब पर क्लिक करें रिपोर्ट प्रमूशन ओफ बेबी फूड्स और फीडिंग बॉटल्स रिपोर्टिंग पेज खूल जाएगा निर्दिष्ट जगह पर आवश्यक जानकारी दे दे यदि आपके पास कोई फोटो या दस्तावेज है तो उन्हें सनलगन करें और भेज दे याद रखें IMS कमपनिया अपने विज्यापनों में स्तनपान के लाब बता सकती है पर इस तरह का कोई भी विज्यापन मा को स्तनपान के बारे में शंका में डाल सकता है विज्यापनों को अधिक से अधिक माउं को शिशू का खाना बेचने के लिए बनाया गया है जितनी जल्दी मा स्तनपान कराना बंद कर देगी उतना ही अधिक बाजार का खाना खरीदा जाएगा यही वज़े है कि IMS कमपनिया स्तनपान को महत्वहीन बनाने की कोशिश करती है कम से कम दो साल की उमर तक शिशू को स्तनपान कराना जरूरी है स्तनपान की सही तकनीक शिशू को पर्याप्त दूद पिलाने के लिए जरूरी है यह सब इसी श्रिंकला के अन्य टुटॉरियल में बताया गया है अब यह टुटॉरियल यहीं समाप्त होता है IIT Bombay से मैं Bella Tony आपसे विदा लेती हूँ हम से जुड़ने के लिए धन्यवाद यह से लिए